नमस्कार, आप देख रहे हैं Deswa News और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। कांग्रेस ने अपने नए प्रदेश अध्यक्ष की घोषणा कर दी है। जी हां, डॉक्टर मदन मोहन झा की जगह अब लेंगे पूर्व केंद्रीय मंत्री और राज्यसभा सांसद अखिलेश सिंह। अखिलेश सिंह को नया प्रदेश अध्यक्ष चुना गया है। राजनीतिक गलियारे में यह चर्चा है कि कांग्रेस ने अब बहुत कुछ बदलाव लाना शुरू कर दिया है। कांग्रेस ने अपने सबसे बड़ी पार्टी, प्रतिद्वंदी पार्टी बीजेपी से सोशल इंजीनियरिंग सीखा है और इसी के तहत एक भूमिहार जाति के व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। क्योंकि डॉक्टर मदन मोहन झा ब्राह्मण परिवार से आते थे और अखिलेश सिंह भूमिहार से आते हैं और उनके बारे में कहा जा रहा है कि स्वर्ण वोट बैंक को इकट्ठा करने के लिए, एक करने के लिए, अपने पाले में खींचने के लिए कांग्रेस ने यह निर्णय लिया है। और कांग्रेस अब अपने सबसे बड़े प्रतिद्वंदी पार्टी बीजेपी से सोशल इंजीनियरिंग सीख रहा है। अखिलेश सिंह के बारे में जो बात सबसे ज्यादा पॉपुलर है वह यह कि वे लालू प्रसाद के बेहद करीबी रहे हैं। नया अध्यक्ष के लिए कांग्रेस राजेश राम, अवधेश कुमार और अखिलेश सिंह का नाम आगे चल रहा था। नीतीश तेजस्वी सरकार में कांग्रेस ने एक दलित और एक मुसलमान को मंत्री पद दिया है, मुरारी गौतम और आफाक आलम को नए मंत्रिमंडल में जगह दी गई थी। अब कांग्रेस ने एक स्वर्ण को प्रदेश कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया है। वे चुनाव अभियान समिति के अध्यक्ष भी हैं। इससे ठीक पहले जो प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा थे वे ब्राह्मण जाति से आते थे। बिहार कांग्रेस से तीन एमएलसी हैं, मदन मोहन झा, प्रेमचंद मिश्रा और समीर कुमार सिंह। मदन मोहन झा शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से आते हैं, प्रेमचंद मिश्रा ब्राह्मण और समीर कुमार सिंह भूमिहार। और अब आपने देखा कि मल्लिकार्जुन खड़गे के आने के बाद क्या कुछ कांग्रेस में बदलाव आना शुरू हो गया है। बिहार कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह जो हैं वो भूमिहार जाति से हैं और कयास लगाया जा रहा है। राजनीति के जानकार जो हैं, राजनीति के विद्वान जो हैं, उनका कहना है, उनका मानना है कि कांग्रेस जो है अपने सबसे बड़े प्रतिद्वंदी पार्टी बीजेपी से सोशल इंजीनियरिंग का गुण सीख रही है। तो अब तक के लिए बस यहीं तक, फिर मिलते हैं नए मुद्दे नए सरोकारों के साथ। तब तक Deswa News देखते रहिए। Deswa News को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन दबाना नहीं भूलिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव देते रहिए। धन्यवाद। सिर्फ खबर दिखाना Deswa News का मकसद नहीं, Deswa News की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। Deswa News पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।